नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S S C notes में। दोस्तों, हम आपके सामने एक न्यूज़ शेयर करना चाहते हैं जो कि है अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा से संबंधित। दोस्तों, जैसा कि अभी कुछ समय पहले आपका लिखित परीक्षा के लिए एक समय सारणी जारी की गई थी, उस प्रस्ताव को दोस्तों मंजूरी मिल चुकी है और आपके लिए शासनादेश जारी हो चुका है और उस पर अब मोहर भी लग चुकी है। और साथ ही हम इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे आपके मन में उठ रहे सारे प्रश्नों के हम जवाब देंगे कि आखिर इसमें कौन आवेदन कर सकता है, इसकी क्या प्रक्रिया है, पूरा प्रोसेस हम आपके मन में उठ रहे सारे सवाल के जवाब हम इस वीडियो में देंगे। तो दोस्तों, पहले तो हम आपको ये दिखा देते हैं जो शासनादेश की कॉपी आई हुई है। अभी आपके सामने देखिए दो पेज में ये शासनादेश की ये कॉपी है और हम अभी आपको बताते हैं इसमें चेंज क्या हुआ है और क्या है नया, अभी इसके बारे में हम आपको हम बताते हैं। तो दोस्तों, इसमें जो है नया क्या है हम आपको बता देते हैं। पहले तो ये जो एप्लीकेशन है ये है सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2018 की आयोजन हेतु समय सारणी, जो अभी कुछ समय पहले समय सारणी जारी की गई थी, जिसमें पूरा एग्जाम डेट, रिजल्ट, आंसर की, प्रमाण पत्र, मतलब हर एक चीज़ की डेट दे दी गई थी कि आखिर ये डेट कब क्या होगा। और इसमें देखिए आज की डेट भी डली हुई है, दिनांक 7 मई 2018। तो ये विज्ञप्ति आज की डेट में जारी की गई है और इसमें क्या बताया गया है, इसमें देखेंगे आपको पॉइंट नंबर टू में लिखा है कि इस संबंध में मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि शासन द्वारा समन्वयक विचारोपरांत सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2018 के आयोजित आयोजन हेतु शिक्षा सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकरण द्वारा प्रस्तावित निम्नवत समय सारणी अनुमोदित किया जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि अभी जो सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकरण ने अभी जो अभी दो दिन तीन दिन पहले जो भी विज्ञप्ति जारी की थी समय सारणी को, उसको मंजूरी मिल चुकी है, शासनादेश जारी हो चुका है और इस पे अब पीएनपी की मोहर लग चुकी है। अब आपका मतलब इसमें कहीं भी संशय नहीं है कि आपकी परीक्षा अब 27 से 1 होगी, ये पूरी तरह से 100% क्लियर हो चुका है। जैसा कि इसमें हमने आपको बताया ही था कि विज्ञापन का प्रकाशन यानी आपका जो 8 मई को विज्ञापन निकाला जाएगा और ऑनलाइन आवेदन की जो रजिस्ट्रेशन डेट है वो आपका 14 अप्रैल होगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें इसमें कुछ नया नहीं है, इसको हमने आपको पहले ही बता दिया था, फिर भी अगर आप लोगों को नहीं पता होगा तो आप लोग ये डेट देख लीजिएगा। जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट था आपका परीक्षा तिथि, यानी सहायक अध्यापक परीक्षा तिथि जो है 27 मई को होनी है, जो कि एकदम मोहर लग चुकी है। 100% आपकी जो परीक्षा है सहायक अध्यापक की वो 27 मई को ही होगी।
तो दोस्तों, ये तो हो गई न्यूज़। अब बारी है आपके मन में उठ रहे सभी सवालों के जवाब देने की। दोस्तों, आप जो भी कमेंट करते हैं, हम आपके क्वेश्चंस को पढ़ते हैं और उसका जवाब देने का प्रयास करते हैं। तो उसी क्रम में आज भी हमारे सामने कुछ ऐसे क्वेश्चंस आए लोगों के, जिसका जवाब देना हमने उचित समझा। तो सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन हमारे सामने आ रहे थे कि जिसके नंबर टीटी में बढ़े हैं, क्या उसे फॉर्म में करेक्शन करना है या नहीं? तो दोस्तों, हम आपको एक चीज़ क्लियर कर देते हैं कि जो भी अगर आपके नंबर टीटी में बढ़ चुके हैं, वो करेक्शन आपको जो संशोधन डेट दिया है उसी डेट में करना है। जिनका नंबर बढ़ चुका है उन्हें फिर से आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें सिर्फ संशोधन की डेट का इंतज़ार करना है। और इससे संबंधित आपको पूरी डिटेल कल की विज्ञप्ति यानी 8 मई में पूरी मिल जाएगी और आपको बता दिया जाएगा कि आपको क्या-क्या करना है। और जो एक दूसरा क्वेश्चन था कि बहुत से स्टूडेंट्स ने एक क्वेश्चन किया हमसे कि सर, जो टेट में बहुत से ऐसे लोग थे जो फेल थे, लेकिन उन्होंने अपना नंबर बढ़ाकर डाल दिया था, फॉर्म भर दिया था, तो अब उन्हें क्या करना होगा? दोस्तों जी हाँ, अभी जब टीटी का रिजल्ट आने वाला था उससे पहले इसमें बहुत मामला फंस गया था। बहुत से स्टूडेंट थे जो पास नहीं थे, लेकिन उन्होंने अपना नंबर बढ़ा के अड़सठ हज़ार का जो है जब इसका आवेदन मांगा गया था उन्होंने फॉर्म भर दिया था। तो ऐसे दोस्तों को मैं एक सलाह देना चाहूँगा कि आप सिर्फ एक रास्ता है आपके लिए कि आप फिर से एक बार आवेदन कर दीजिए। आप एक बार आवेदन फिर से कर देंगे तो आपके सामने कोई भी समस्या नहीं आएगी, क्योंकि जो अभी ये आवेदन प्रक्रिया शुरू हुई है ये नए आवेदकों को लिया जा रहा है, यानी जो अब टीटी पास हैं तो आप फिर से अपना आवेदन कीजिए, संशोधन आप मत कीजिए। और जो लोग फॉर्म भर चुके हैं उन्हें दोबारा फॉर्म नहीं भरना है। और एक क्वेश्चन ये भी था कि उर्दू विषय शामिल होगा कि नहीं होगा। बहुत से लोगों के मन में क्वेश्चन बना था कि टीटी में तो हमने उर्दू विषय का चयन किया था, लेकिन अब अड़सठ हज़ार शिक्षक भर्ती में उर्दू का विषय नहीं है। तो दोस्तों इसका जवाब ये है कि अभी इसका 15 मई को सुनवाई होनी है और इसका उस दिन फैसला आएगा, तो आपको उसी दिन क्लियर हो पाएगा कि 15 मई को जो भी इससे इसका आदेश आता है तो उसी के आधार पे पता चलेगा कि आपका उर्दू शामिल होगा या नहीं। तब तक के लिए आपको 15 मई का इंतज़ार करना पड़ेगा। और एक चीज़ ये भी आप लोग क्लियर कर लीजिए दोस्तों, जो भी आप अड़सठ हज़ार शिक्षक भर्ती में अप्लाई कर रहे हैं, जब आपको पेपर मिलेगा तो उसमें आपको मैथ में सॉल्व करने के लिए एक रफ सीट मिलेगी। उसमें आपको सॉल्व करने के बाद आंसर वर्ड वन वर्ड में लिखना है और जितने भी क्वेश्चन रहेंगे वो आपको सभी एक शब्द या दो शब्द में ही लिखना है। अगर आप ज़्यादा लिखने का प्रयास करेंगे तो आप डेढ़ सौ क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं कर पाएंगे और आप बहुत पीछे रह जाएंगे।
अब लास्ट सवाल है कि सबके मन में है कि सुप्रीम कोर्ट में अगर ये मामला फंसता है तो क्या ये परीक्षा प्रभावित होगी? तो क्या 27 मई की जो परीक्षा होने वाली है वो आगे बढ़ाई जाएगी? तो दोस्तों, इसका हमने विश्लेषण करके अपने पिछले वीडियो में आपको बताया भी था कि सुप्रीम कोर्ट का इस पे कोई भी असर नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि जो सेकंड बेंच का ऑर्डर होता है पहले उससे पूरी पड़ताल की जाती है, उसके बाद ही स्टे मिलता है। स्टे बहुत आसानी से नहीं मिलता, उसके लिए बहुत ही जांच पड़ताल करनी पड़ती है। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, आप लोग 27 मई की पूरी तैयारी कीजिए, क्योंकि स्टे इतनी आसानी से नहीं मिलने वाला है। अगर फिर भी कुछ होता है तो वो 27 के 27 मई के पहले पहले तक सब चीज़ क्लियर हो जाएगा, लेकिन इस डेट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो दोस्तों, ये मेरी निजी राय थी। फिलहाल के लिए आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर अब भी आपके मन में कोई क्वेश्चन हो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, हम आपके प्रश्नों का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो मिलते हैं आपसे अगली अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको अगली वीडियो की भी नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।